schizophrenia एक क्रॉनिक डिसऑर्डर है, जिसके अंदर नॉर्मली पेशेंट जो है वो रियलिटी, जो असलियत है, जो हकीकत है, उससे दूर चला जाता है। जैसे कि उसको ऐसे आइडियाज़ आने लग पड़ते हैं कि कोई उसका पीछा कर रहा है, कोई उसको देख रहा है, कोई उस पर नज़र रख रहा है, या शायद उसको कोई मारना चाहता है। और इसके अलावा कुछ और सिम्टम्स, जैसे कि उस इंसान को ऐसी चीज़ें दिखाई सुनाई देती हैं जो असलियत में है ही नहीं। आज मैं Rytham Kohli, psychologist at Bhatia Neuropsychiatric Hospital and the Hermitage, आपको बताने जा रही हूँ कि आप एज अ केयर गिवर अपने पेशेंट की मदद कैसे कर सकते हैं आफ्टर ट्रीटमेंट। एक्चुअली में schizophrenia जो है बीमारी, वो क्योंकि एक क्रॉनिक डिसऑर्डर है तो वो लंबे समय से चलती आ भी रही है और चलती जाएगी भी। ये है कि with the help of medicines हम उन सिम्टम्स को मैनेज करके रख सकते हैं। So as a care giver सबसे पहली चीज़ जो बहुत इम्पॉर्टेंट है आपके पेशेंट के ट्रीटमेंट में, वो ये है कि आपको ध्यान रखना है कि आपका पेशेंट मेडिसिन्स टाइम पे ले रहा है, क्योंकि मेडिसिन्स जो है वो एक्चुअली में पेशेंट के अंदर जो डोपामीन, जो केमिकल्स का इनबैलेंस हुआ होता है, उसको मैनेज करके रखता है, उसको एक पैटर्न में चलाता है, सो that problem ज़्यादा डेवलप ना हो जाए, जिधर तक प्रॉब्लम रीच कर चुकी है उसके आगे ना जाए, इंस्टेड वो प्रॉब्लम्स जो हैं कहीं ना कहीं सॉल्व हों और पेशेंट रियलिटी में आए। नंबर टू है कि आपको आपके पेशेंट के diagnosis के बारे में फुल क्लैरिटी होनी चाहिए। अक्सर पेशेंट जो है वो denial में बहुत ज़्यादा लंबे समय के लिए रहता है। उसके denial के साथ साथ जब केयर गिवर्स के अंदर भी वो denial पैटर्न चल रहे होते हैं तो हम प्रॉपरली अपने पेशेंट की हेल्प नहीं कर पाते। So first of all understand कि मेरे पेशेंट की क्या दिक्कतें हैं, क्योंकि कई पॉजिटिव सिम्टम्स होते हैं प्रॉब्लम के, कुछ नेगेटिव सिम्टम्स भी होते हैं। यानी कि कुछ लोगों को चीज़ें दिखाई सुनाई देती हैं, कुछ लोग ऐसे हो जाते हैं जो कि सोशली विड्रॉन हो जाते हैं, अकेले अकेले रहने लग पड़ते हैं। सो, आपका पेशेंट की प्रॉब्लम जो है वो एक से डिफरेंट हो सकती है। सो अंडरस्टैंड कि आपके पेशेंट का diagnosis क्या है और क्या सिम्टम्स हैं। नंबर थ्री जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि अक्सर हम डिजीज के साथ एक stigma को अटैच कर देते हैं। स्पेशली जब कोई पेशेंट schizophrenia से सफ़र कर रहा होता है तो हम उसके साथ एक stigma अटैच कर देते हैं कि यार ये शायद मेरे लिए या मेरी फैमिली के लिए हार्म कर सकता है, कुछ तकलीफ पहुंचा सकता है। बट रियलिटी ये है कि हमारे जो पेशेंट्स हैं वो हार्मलेस होते हैं। प्रॉब्लम ये होती है कि वो उनका खतरा ज़्यादा इस चीज़ का है कि वो अपने आप को ना हार्म कर दे।
सो, अगर आपको राइट ट्रीटमेंट पता है, अगर आपको राइट सिम्टम्स पता है, तो आप उस चीज़ को मैनेज भी कर सकते हैं। सेकंड ऑफ ऑल, हमें इस चीज़ में ये ध्यान रखना है कि पेशेंट जो है वो ज़्यादा अपने आप को हार्म कर सकता है। तो अगर वो कोई आपसे बात शेयर कर रहा है सेल्फ हार्म की, या फिर उसकी पोएट्रीज, कोई राइटिंग्स या किसी भी माध्यम के थ्रू वो ये जाहिर कर रहा है कि उसके अंदर ये टेंडेंसीज आ रही है सुसाइड करने की, अपने आप को हार्म करने की, तो उसको सीरियसली लें। आप अपने पेशेंट की जान को बचा सकते हैं। उसको समझने के लिए आपके अंदर ये अंडरस्टैंडिंग होनी बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट है कि डे टू डे चैलेंजेस को मेंटेन करना है। डे टू डे चैलेंजेस यानी कि आफ्टर ट्रीटमेंट हम पेशेंट के लिए एक रूटीन प्लान भेजवाते हैं। अभी एज अ केयर गिवर आपका अ, मकसद होना चाहिए कि उस ट्रीटमेंट प्लान को, उस रूटीन को पेशेंट घर जाके फॉलो कर रहा है या नहीं। वी नीड टू अंडरस्टैंड कि पेशेंट की कैपेसिटी उतनी ही है, सो उसको उसी हिसाब से, उसकी कैपेसिटी के हिसाब से हमने कुछ काम असाइन किए होते हैं जिससे कि उनके अंदर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी और फंक्शनैलिटी जो है वो बढ़ती है। सो एज केयर गिवर हमने ध्यान रखना है कि वो अपना रूटीन फॉलो करें। अगर इस रूटीन में आनाकानी हो रही है तो discuss it with your counsellor, right? क्योंकि हमारा इससे नेक्स्ट पॉइंट आता है कि आस्किंग फॉर हेल्प। अक्सर ऐसा होता है कि पेशेंट की जो प्रॉब्लम है वो इतनी ज़्यादा क्योंकि होती है तो केयर गिवर्स कहीं ना कहीं एक स्ट्रेस, एक बर्नआउट महसूस कर रहे होते हैं। So don't worry about it, आप हेल्प वहाँ पे सीख कीजिए। आप एक तो अपने लिए कुछ सेल्फ केयर एक्टिविटीज़ रखिए जिसमें कि आप अपने उस बर्नआउट को रिलीज कर सके, कुछ आप support groups को ज्वाइन कर सकते हैं, या तीसरी चीज़, अगर आपको बहुत ज़्यादा बर्डन लग रहा है तो आप भी अपने काउंसलर की हेल्प ले सकते हैं। कहीं पे भी किसी भी स्टेप में अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रही है तो सीक हेल्प। अक्सर हमारे अंदर एक कॉमन सेंस चल रहा होता है कि ये कर लेती हूँ मैं, वो कर लेता हूँ, बट वो कॉमन सेंस से अगर ट्रीटमेंट होता तो शायद एक रिहैबिलिटेशन आपके पेशेंट की कराने की आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ती। सो, हमें कहीं ना कहीं अपनी कॉमन सेंस को साइड पे रख के प्लान को फॉलो करना है, और अगर प्लान में बर्नआउट आपको महसूस हो रहा है तो उसके लिए मदद भी मांगनी है, और उसके साथ साथ अपना सेल्फ केयर का ध्यान रखना है कि पेशेंट को ठीक करने के चक्कर में आप अपने आप को ना भूल जाएं। जब हम schizophrenia की बात करते हैं तो उसमें अक्सर पेशेंट जो है वो आइसोलेशन प्रेफर करता है। आइसोलेशन यानी कि अकेला अकेला रहना प्रेफर करता है। तो हमने कोशिश ये करनी है कि उसको कुछ ना कुछ एक एक्टिविटी के अंदर हम उसको इन्वॉल्व करके रखें। एंड लास्ट ऑफ ऑल, जो हम ट्रीटमेंट प्लान में अपने पेशेंट को कुछ कोपिंग स्ट्रैटेजी समझाते हैं, सेल्फ हेल्प स्ट्रैटेजी समझाते हैं, तो आप भी उन स्ट्रैटेजीज को सीखिए और अपने पेशेंट के साथ डिस्कस करिए सो that वो उसके एप्लीकेशन जो है आपके लिए और पेशेंट के लिए आसान हो and in the end of the day आपका पेशेंट जो है वो और ज़्यादा फंक्शनल हो। हमारा मकसद एज अ ट्रीटिंग टीम ये है कि हम अपने पेशेंट को एक इंडिपेंडेंट इंसान बनाए, एक फंक्शनल इंसान बनाए, जिससे कि वो अपनी नॉर्मल ज़िंदगी को भी जी सके। बट उसमें वो जब कोपिंग मैकेनिज्म्स ऐड होंगे तो वो फंक्शनैलिटी रिसीव होगी। सो आई होप ये वीडियो आपको हेल्प करेगी कि कैसे अपने पेशेंट जो कि schizophrenia या ऐसे सिम्टम्स से सफ़र कर रहे हैं उनके साथ कैसे आप एडजस्ट अपनी लाइफ में कर सकते हैं। अगर आपका इस टॉपिक या किसी भी टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। ऐसे ही और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए and follow us for more videos. Thank you.